Hello my dear friends, मैं मंगल आप सभी का Awadh Academy के यूट्यूब पर चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के लिए समस्याओं से भरपूर प्रतिशत के क्वेश्चनों को लेकर उपस्थित हूं। मैं अपने प्रश्नों को शुरू करूं उससे पहले आपको बता दूं कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ हमारे साथ हमारे वीडियो में अंत तक बने रहिए। हम अपने इस वीडियो में आपको प्रत्येक प्रश्न के लिए 15 सेकंड का टाइम देंगे। 15 सेकंड के अंदर आपको टाइम सवाल का आंसर सॉल्व करके कमेंट में उत्तर देना है। तो चलिए बिना देर किए हुए हम अपने प्रश्नों को शुरू करते हैं। और ये रहा आज का हमारा पहला प्रश्न। मरम्मत के लिए उपलब्ध 24,500 रुपये में 25% छत के निर्माण के लिए दिए जाते हैं, दूसरे कार्यों में कितने बचे? कार्यों के लिए कितने बचे? भैया मरम्मत के लिए उपलब्ध 24,500 रुपये में से 25% छत के निर्माण के लिए दिए जाते हैं, तो दूसरे कार्यों के लिए कितने बचे हुए हैं? Time start. भैया टाइम ओवर हो गया, टाइम अप। ध्यान दीजिए, मरम्मत के लिए 24,500 रुपये में से 25% छत के निर्माण के लिए दिए जाते हैं। बाबू टोटल कितना परसेंट होता है? 100% होता है। 100% में आपका 25% निकल गया, तो कितना बचा? 75% बचा। तो कह रहा है दूसरे कार्यों के लिए कितना बचत? भाई 24,500 को 75% तो बचेगा, निकाल लीजिए। 24,500 गुणे 75 बटे 100, 25 तिया 75, 25 चौका 100, 4 छंग 24, 4 एकम 4, 1 5, 4 दूनी 8, 2 10, 4 5 20, 3 का मल्टीप्लाई करा दीजिए, 3 पचे 15 की 5 हासिल 1, 3 पचे 15 की 5 हासिल 1, 3 दूनी 6 1 7, 3 एकम 3 और 3 छंग 18, 18,375 रुपये आपके बच गए। B is the right answer, confirm. Next question, एक पंखा 150 रुपये में सूचीबद्ध किया गया है जिस पर 20% छूट शामिल है। ग्राहक को वह शुद्ध कीमत 108 रुपये में मिले तो इसके लिए उसे अतिरिक्त छूट दी जानी चाहिए। टाइम स्टार्ट आपका।
वेरी गुड जी, बिल्कुल बिल्कुल। चलो टाइम अप हो गया है, टाइम अप हो गया बाबू। सवाल को ध्यान दो। सवाल कह रहा है कि 150 रुपये में सूचीबद्ध किया गया है एक पंखा का और 20% की छूट शामिल है, जिसमें ग्राहक को वह शुद्ध कीमत 108 रुपये में मिला है। इस हेतु उसे कितनी अतिरिक्त छूट दी जानी चाहिए? भैया देखो 20% की छूट शामिल है, ध्यान दीजिए। 150 का 20% छूट देगा तो बाबू कितना लेगा? 80%। अतिरिक्त छूट माना x रुपये की है तो 100 में घटा के लिखते हैं, 100 माइनस एक्स प्रतिशत की छूट दिया और कितने को दे दिया? 108 रुपये में। काट डालो, 1 0 से 1 0, 1 0 से 1 0 कट गया बाबू, ठीक है। 4 दूनी 8, 4 25 में 100, 5 तिहाई 15, पंचम 25, इधर काट दो, 2 पंचे 10, 2 चौक 8, 3 एकम 3, 2 5 और 3 8 24, 18 का और 5 का मल्टीप्लाई हो 18 पंचे 90, 100 माइनस एक्स बराबर 90, तो भैया एक्स बराबर 100 माइनस 90 इक्वल टू एक्स, अर्थात एक्स इक्वल टू 10% की अतिरिक्त छूट दी जानी चाहिए। आपका C is the right answer. Confirm. Next question, एक परीक्षा में कुल 65% विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए, यदि अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या 420 है तो विद्यार्थियों की कुल संख्या कितनी है? Time start. भैया टाइम अप हो गया, टाइम अप हो गया, ध्यान दीजिए। एक परीक्षा में 65% विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए और अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या 420 है। बाबू एक चीज़ ये बताओ, जब 65% उत्तीर्ण हुए, टोटल हमारे 100% होते हैं, 100 में 65 पास हो गए तो कितने अनुत्तीर्ण हुए? 35%। ठीक है, 35% हमारे क्या हुए? फेल हो गए। और कह रहा है अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या 420 है, अर्थात जो फेल कैंडिडेट है हमारे 420 हैं। तो भैया यह मानो कुल संख्या x थी, x का 35% फेल हुए हैं और कितने फेल हुए हैं? 420। काट दो, 7 पचे 35, 7 छंग 42, 5 बराबर में 60, यक्स बराबर 100 बराबर में 1200, कुल 1200 विद्यार्थी थे। C is the right answer. Confirm. Next question, एक सर्वे में 30% लोगों के पास सेल्यूलर फ़ोन टेलीफोन पाया गया और 75% लोगों के पास पर्सनल कंप्यूटर पाया गया। यदि 25% लोगों के पास सेल्यूलर टेलीफोन और पर्सनल कंप्यूटर दोनों है तो लोगों का प्रतिशत वह प्रतिशत जिसके पास सेल्यूलर टेलीफोन या पर्सनल कंप्यूटर या दोनों हो क्या होगा? Time start. Okay बाबू, टाइम अप, टाइम अप। ध्यान दीजिए, देखो इस तरह के सवालों को सिंपल सा ऐसे लगाया करो भाई। सेल्यूलर फ़ोन वाले एक सर्कल बना लो, ठीक है, और पर्सनल कंप्यूटर वालों का एक सर्कल बना लो। भैया 30% लोगों के पास सेल्यूलर फ़ोन पाया गया, 75% लोगों के पास पर्सनल कंप्यूटर पाया गया। यदि 25% लोगों के पास सेल्यूलर फ़ोन और पर्सनल कंप्यूटर दोनों है, 25 मतलब दोनों हैं, तो लोगों का वह प्रतिशत कौन सा है जिसके पास सेल्यूलर टेलीफोन या पर्सनल कंप्यूटर या दोनों हो? भैया क्या करो, या दोनों हो तो कितना है, इन दोनों को जोड़ दो, इसको घटा लो, तो 70 30 100, 105, 105 में बाबू 25 घटा दो, 0, 10 में से 2 गए 8, 80% लोग ऐसे हैं जिनके पास दोनों चीज़ें हैं। कंफर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक कार्यालय में 40% महिला कर्मचारी हैं, उनके पास 40% महिलाओं में से 60% पुरुषों में ने मेरे पक्ष में मतदान किया, तदनुसार मेरे मतों का प्रतिशत कितना है? ध्यान दीजिए, एक कार्यालय में 40% महिला कर्मचारी हैं, उनमें से 40% महिलाओं और 60% पुरुषों ने मेरे पक्ष में मतदान किया, तदनुसार मतों का प्रतिशत कितना है? Time start. Very good, time up हो गया, टाइम अप हो गया। ध्यान दीजिए, एक कार्यालय में 40% महिला कर्मचारी, कार्यालय में 40% महिला कर्मचारी हैं, जिसमें 40% महिलाओं और 60% पुरुषों ने मतदान किया। भैया टोटल 100% होता है, 100 में 40% आपकी फीमेल है, तो मेल कितने हैं बाबू? 60% ना। फीमेल आपके 40% है तो मेल आपके कितने हैं? 60%। फीमेल का उनमें से 40% महिलाओं ने, 40 का 40% निकाल लीजिए बाबू, 1 0 से 1 0 कट गया, 4 चौक 16, 16 महिला ने, और पुरुषों का 60%, 60 पुरुष निकाल लीजिए बाबू, 6 6 36 पुरुष ने ठीक है, 36 पुरुष ने मतदान किया, तदनुसार मेरे मतों का प्रतिशत कितना रहा? तो भैया ये इतने लोगों ने उनके मत में, उनके पक्ष में मतदान किया, तो जोड़ लीजिए कितने लोगों ने मतदान किया, 6 6 12 2 हासिल 1 3 1 4 1 5, 52% लोगों ने उनके मत में मतदान किया। D is the right answer, confirm. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, अनिल ने 17,500 रुपये में 45% में से 45% जमीन में, 25% राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र में निवेश किया और एक बैंक में बाकी रुपए डाल दिए। उसने बैंक में कितने रुपए डाले? जल्दी जल्दी बताइए, टाइम स्टार्ट है। बहुत अच्छे, गुड, सब बता चुके हैं भाई, सवाल इस टाइप की पढ़ा चुके हैं हम। टाइम अप हो गया, ध्यान दीजिए। कह रहा है 45% जमीन में उसने क्या किया, 45% जमीन में और 25% राष्ट्रीय बचत में। देखो यहाँ पर तथा अथवा या नहीं दिया गया है, इसलिए दोनों 45% और 25% दोनों जुड़ जाएंगे। तो कुल कितने प्रतिशत खर्च किए बाबू? 5 5 10 की शून्य हासिल 1, 4 2 6 1 7, 70% उसने खर्च किया। तो भैया उसने बैंक में कितने रुपए डाले भाई? इस 70% के अलावा जो बचा वही तो डाले। पूरा पूरा 100% होता है, 100 में 70 निकल गए तो कितना प्रतिशत बचा बाबू? 30%। और यही 30% उसने कहाँ डाल दिए? बैंक में डाल दिए। बैंक में कितने रुपए डाले भाई? 17,500 रुपये उसके पास इनकम थी और इसका 30% उसने बैंक में डाल दिया। 0 से 0 कट गया बाबू, मल्टीप्लाई करा लो, 0 3 25 15 की 5 हासिल 1, 3 7 21 1 22 की 2 हासिल 1, 3 1 3 2 5, 5,220 रुपये उसने बैंक में जमा किए। D is the right answer, confirm, any doubt? चलो बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पंसारी द्वारा बेचे गए गेहूं में 10% निम्न दर्जे का गेहूं था। बताए कि 150 किलोग्राम गेहूं में अच्छे दर्जे की गेहूं की मात्रा मिलाई जाए, गेहूं की कितनी मात्रा मिलाई जाए कि निम्न दर्जे की गेहूं का प्रतिशत 5 रह जाए। चलो टाइम स्टार्ट आपका। ओके भैया टाइम अप हो गया, टाइम अप हो गया। ध्यान दीजिए, कह रहा है कि एक पंसारी बेचे गए गेहूं में 10% जो था निम्न दर्जे का गेहूं था, ठीक है। बताए कि 150 किलोग्राम गेहूं में अच्छे दर्जे की गेहूं की मात्रा कितनी मिलाई जाए ताकि वह 5% का हो।
भैया 10 किलोग्राम 10% निम्न दर्जे का गेहूं था 150 किलोग्राम में। तो सबसे पहले ज्ञात कर लीजिए कि कितना निम्न दर्जे का गेहूं था, तो 150 का 10% निकाल लिए बाबू, 0 से 0 कट गया, अर्थात 15 किलोग्राम जो गेहूं था वो निम्न दर्जे का गेहूं था और ये 10% था। हमें इस क्वांटिटी को कितना करना है बाबू, 5% करना है। तो माना वह क्वांटिटी यक्स है, यक्स का 5% बराबर, भाई ये तो निकलेगा है नहीं, उसी में पड़ा रहेगा, तो 15 किलोग्राम निम्न दर्जे के गेहूं के बराबर हो जाएगा। काट दीजिए, 5 तिहाई 15, 100 तिहाई 300। भैया टोटल क्वांटिटी हो गई 300 किलोग्राम। लेकिन इसने पूछा क्या है, अच्छे दर्जे की गेहूं की मात्रा कितनी मिलाई जाए कि दर्जे का गेहूं 5% हो। तो भैया मिलाए गए गेहूं की मात्रा, गेहूं की मात्रा बराबर बाबू टोटल क्वांटिटी हमें 300 चाहिए, 300 में 150 हमारे पास पहले था, तो कितना मिलाया गया, 150 kilogram, 150 kilogram. D is the right answer. Confirm, any doubt? Okay, next question. शुद्ध दूध वाले एक पात्र में 20% शुद्ध दूध निकालकर, 20% शुद्ध दूध निकालकर उसके उस पात्र में उतनी ही मात्रा में पानी डाल दिया जाता है। यदि यही प्रक्रिया 3 बार दोहराई गई तो पात्र में शुद्ध दूध की शेष मात्रा क्या रह गई? Time start. Okay भैया, time up, time up, time up, time up. देखो भैया इसमें क्या किया गया, उसकी मात्रा को मतलब 20% शुद्ध दूध को निकाल कर 3 बार वही निकाला गया, फिर उतना पानी डाल दिया, फिर निकाला गया, फिर उतना पानी डाल दिया गया। तो इसका सिंपल सा आप कंपाउंड इंटरेस्ट की तरीके से भी लगा सकते हैं या चाहे डायरेक्टली आप लगा दीजिए। माना कुल उसके पास 100% दूध था, भाई 20% निकाला गया कितना था, 80%, फिर 20% निकाला फिर कितना था, 80, फिर 20% निकाला तो कितना था, 80। ठीक है, इसी को सरल कर दीजिए, 100 से 100 कट गया, 2 0 से 2 0 कट गया, 1 0 से 1 0 कट गया। ठीक है, 2 चौक 8, 2 पंचे 10, या फिर रहने दीजिए 10 ही रहने दीजिए। 8 का घन करा, 8 2.5 64 अट्ठे 512 बटे 10 हो गया बाबू। जब इसे काट देंगे 51.2%, तो पात्र में शुद्ध दूध की शेष मात्रा कितनी बची, 51.2%। आपका B is the right answer. Confirm. Next question, एक औरत के पास एक निश्चित संख्या में आम है जिनमें से 13% खराब है, वह बचे हुए आमों को 75% दान कर देती है। उसके बाद 261 आम बच जाते हैं। उस औरत के पास कुल कितने आम थे? टाइम स्टार्ट आपका।
जी हाँ, उस औरत के पास कितने आम थे? बहुत अच्छे, good, very good, okay time up. ध्यान दीजिए, एक औरत के पास निश्चित मात्रा में आम थे जिसमें से 13% आम 13% खराब हैं, 13% खराब है। वह बचे हुए आमों का 75% दान कर देती है और उसके बाद 261 आम बच जाते हैं। तो उस औरत के पास कुल कितने आम थे? भाई मानो उस औरत के पास यक्स आम थे, यक्स आम में से 13% खराब हो गए, तो भैया कितने बचे, कितने प्रतिशत बचे उसके पास? 87% बचे बाबू। फिर बचे हुए जो आम थे वो 100% हुए गए। बचे हुए आमों में से 25% दान दे दिया, सॉरी 75% दान दे दिया, तो बचे कितने उसके पास? 25% आम बचे। और उसके बाद 261 आम बच गए, बराबर 261 आम बच गए। तो औरत के पास कुल कितने आम थे? बस यही सरल करना है बाबू। 25 एकम 25, 25 चौका 100, ठीक है। 87 से कट जाएगा, 3 बार जाएगा, 87 3 261, 3 देखो 3 7 21 के हासिल 2, 3 और 24 2 26। अब इसका मल्टीप्लाई हो जाएगा, 4 3 12, 12 का 100 में हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा? 1200। उसके पास कितने आम थे? 1200 आम थे। C is the right answer. Okay, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो बाबू तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन का बेल ऑन कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके और सभी लोग इसका फ़ायदा उठा सके। धन्यवाद।